हाय गाइस तो आज शुरू करते हैं वीडियो और इसमें देखेंगे हम पूरे जून का प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट ठीक है? अब पूरी आ, महीने की स्टेटमेंट देखने से पहले इस महीने के लिए मैं बस एक छोटी सी टिप देना चाहूँगा आपको कि काफ़ी लोग अनरियलिस्टिक अपने गोल्स रखते हैं रिटर्न जो अपना आरओआई रखते हैं वो इस हिसाब से नहीं रखते कि वो अपना ड्रॉडाउन भी कैलकुलेट कर सके। जितना बड़ा आपकी रिटर्न एक्सपेक्टेशन रहेगी उतना बड़ा आपका ड्रॉडाउन रहेगा। ठीक है? जैसे कई लोगों का ड्रॉडाउन सत्रह अठारह परसेंट दस दस परसेंट चला जाता है तो उनकी एक्सपेक्टेशन भी उस हिसाब से होती है ना, उनका रिस्क भी उस हिसाब से होता है। अगर एक आदमी दिन में दो परसेंट का रिस्क लेता है तो अगर वो चार छः परसेंट कमाए भी किसी दिन तो उसके लिए कुछ अजूबा नहीं है, क्योंकि हो सकता है वो अगले दिन फिर दो परसेंट वापसी दे दे। ठीक है? तो जो मेरा साइकोलॉजी है, जो मेरे स्टाइल है, जो मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है, वो थोड़ी सी अलग है। मेरी प्रेफरेंस क्या है? मैं पसंद करता हूँ कम रिटर्न मगर कम ड्रॉडाउन के साथ। मेरे को ड्रॉडाउन में जाना पसंद ही नहीं। भले मैं कम पैसा कमा लूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बट मेरे को वो लाल कलर देखना अच्छा नहीं लगता। अब आप कह सकते हो तो चिंदीपना है, ये ट्रेडिंग नहीं होती, वो आपकी सोच है, वो आपके लिए अच्छी है और वो आप ज्ञान अपने पास रखो तो बढ़िया रहेगा। मेरे को भी कई साल हो गए ट्रेडिंग करते हुए, मेरे को पता है कि मेरी पर्सनैलिटी को, मेरी साइकोलॉजी को क्या सूट करता है। मेरे को पता है कई कई दिनों के लॉसेस के बाद टैकल कैसे करना होता है। ठीक है, सबका अपना स्टाइल होता है, कई लोग कंसिस्टेंटली कर लेते हैं, कई लोग तो बर्बाद ही हो जाते हैं उसके बाद। तो ठीक है, और ट्रेडिंग ना ही एक हफ्ता, एक दिन, एक महीना, एक साल भी आपको डिफाइन नहीं करता। अगर आपने तीस चालीस साल ट्रेडिंग करनी है तो आपको एक साल डिफाइन नहीं करेगा आपकी ट्रेडिंग को। अगर एक साल आपका कम रिटर्न भी होगा तो कुछ पाप नहीं है, ठीक है। अच्छा टाइम, अच्छा साल आने का वेट इंसान को करना चाहिए। अब इस महीने करी मैंने बहुत सारी गलतियां जिन पे मैं काम करूंगा और मेरे पास कुछ प्लान्स भी उनको ठीक करने के, जो कि आप आने वाली ट्रेडिंग वीडियोस में आपको देखने को मिलेगा। बट पहले हम लास्ट वीक देख लेते हैं, क्योंकि लास्ट वीक की भी कोई वीडियो नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट वीक है जून का, जिसमें हमारा नेट रिटर्न रहा है नथिंग, ठीक है, चार्जेस में निकल गए। क्यों? क्योंकि आपको पता है जो लॉस हुआ है हमारा फिन निफ्टी के एक्सपायरी पर, और फिन निफ्टी ने इस महीने सबसे ज़्यादा टॉर्चर करा, क्योंकि फिन निफ्टी के ऑप्शंस एक एक दो दो रुपए के दस दस बारह बारह रुपए हो गए, जो कि हेजेस होती है वो दस दस बारह बारह रुपए चली गई, और उनसे बचने का कोई तरीका नहीं होता। आ, गलती मैं अपनी कहूँगा, मार्केट की कभी गलती नहीं होती। जो इंसान मार्केट ऑपरेटर ये सब बोलता रहता ना, वो एक ट्रू, मतलब मेरे हिसाब से इंसान अपनी गलती ब्लेम नहीं कर रहा। गलती तो आपकी अगर आपने स्टॉप लॉस नहीं लगाया, गलती आपकी अगर आप सही टाइम पे एग्जिट नहीं कर पाए, तो टेक्निकली गलती मेरी थी, बट ठीक है, स्पाइक आए निकल गए। वेरी सेफ ट्रेडिंग वेडनेसडे को एक्सपायरी पे, फिर फ्राइडे को बीएसई एक्सपायरी, फिर से सेफ ट्रेडिंग। तो I am happy with overall four thousand जो कि चार्जेस में पे करना पड़ा, क्योंकि काफ़ी ऑर्डर पंच करे थे इस दिन, ठीक है। इस महीने काफ़ी ऑर्डर पंच करें क्योंकि सारी एक्सपायरीज ही ब्लंडर गई हैं एकदम। तो अभी हम इसके पिछला हफ्ता अगर मैं देख लूँ ना, सिर्फ पिछला हफ्ता, एक सेकंड रुको, सिर्फ जो पिछला हफ्ता था वो भी बहुत गंदा हफ्ता था, एक भी दिन प्रॉफिट नहीं होगा अगर आप देखो तो। और मेनली प्रॉफिट होना चाहिए ट्यूसडे को और थर्सडे को, बट दोनों दिन मैसिव ब्लंडर।
ठीक है, तो देख लेते हैं पूरा महीना। पूरे महीने का नेट रिटर्न जो है that is one percent, ठीक है, one one point zero five, one one point two five. तो वैसे तो ढाई परसेंट बना था, बट चार्जेस काफ़ी ज़्यादा लगे हैं इस, इस बार। और चार्जेस क्यों लगे हैं? चार्जेस लगे हैं ये एक्सपायरीज पे जो इतना खर्चा दिया मैंने, ठीक है। ये ब्लंडर एक्सपायरी, ये एक्सपायरी ब्लंडर, तो एक्सपायरियाँ ही मेरे लिए मेन होती हैं और मेरी अगर वही ब्लंडर चली जाए तो फिर मेरे लिए काम ख़राब हो जाता है, ठीक है। बट अगर आप शुरू का महीना देखो तो शुरू का महीना वाज फैंटास्टिक, सत्रह तक नहीं, यहाँ दस तक, दस तक आप देखो तो मैं तीन परसेंट प्लस था विद परफेक्ट चार्जेस बैलेंस के साथ। बट क्योंकि ये मार्केट है और ये चार्टें मारती है, और उसके बाद पता नहीं क्या हुआ, समहाउ मैं मैनेज नहीं कर पाया कुछ भी, किसी भी दिन मेरा काम नहीं आया। But I am still happy कि महीना लॉस में नहीं गया, ठीक है। अगर ये पच्चीस हज़ार माइनस भी होता ना फॉर एग्जाम्पल, तो अगले महीने मैं जब एक परसेंट कमाता तो मैं इसको कवर करता। अब मुझे कुछ कवर नहीं करना, ठीक है। तो मेरी अप्रोच कुछ इस तरह है कि मैं ड्रॉडाउन में जाना पसंद नहीं करता, क्योंकि अगर आप मैथमेटिकली देखोगे ना, हर दस परसेंट के ड्रॉडाउन के लिए आपको ग्यारह परसेंट कमाना पड़ता है। तो मैं प्रेफर करता हूँ अपने ड्रॉडाउन्स को पाँच या छः परसेंट पे कैप करने का, और उनके बाद मेरा रिस्क मैनेजमेंट थोड़ा सा चेंज हो जाता है। मेरे पास वो वाला प्लान भी है। फिर जब मैं तीन परसेंट प्लस होता हूँ महीने में, मेरे पास उसका भी प्लान है कि मुझे कितना अग्रेसिव कब होना है, राइट। तो ये पार्ट है इस बिजनेस का, इससे हम भाग नहीं सकते। ड्रॉडाउन्स भी आएंगे, आए भी थे अराउंड दिसंबर में, दिसंबर जनवरी के आसपास। कंसिस्टेंटली अभी तक अप्रैल मई जून तीनों प्रॉफिटेबल गए हैं, भले एक परसेंट हो, बाकी दोनों में तीन तीन चार चार परसेंट निकले थे। तो देखते हैं आने वाले महीनों में क्या होगा। ये मेरी प्रॉपर समरी है, मैं नीचे वेरीफाइड लिंक डाल दूंगा। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग ज़्यादा ज्ञानबाजी देते हैं वो ना दे तो मेरे को परफेक्ट रहेगा, क्योंकि भाई मुझे भी कई टाइम हो गया। और अगर आप सेंसिबली कोई अच्छा कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करते हो तो सुन के अच्छा लगता है, बट ये सब फालतू की बातें सेंस नहीं बनती कुछ बातों की। Anyways, thank you for watching और uh, या।